अभी पिछली दिनों ही मुम्बरा सिल्फाटा पर एक बाइक सवार को एक लौरी ने पीछे से टक्कर मार दी थी जिससे बाइक चालक की मौत हो गई थी रात करीब एक वजे के दर्मियान सिल्फाटा दोस्ती बिल्डिंग के पास एक कैंटेनर और हाथ से का सिकार हो गया कैंटेनर चालक का संतुलन बिगडा और सीधे रोट के बीचों बीच बने डिवाइडर के उपर चड़ गया बताया जा रहा है कि जहां यह हाथसा हुआ वहीं पर ब्रेकर है तेज रफतार होने की वज़ह से कैंटेनर चालक ने ब्रेकर पर स्पीड कम नहीं की स्पीड तेज होने की वज़ह से ब्रेकर से उचाल लेने के बाद रोट के बीचों बीच बने डिवाइडर पर कैंटेनर चड़ गया हाथसा होने के बाद चालक कैंटेनर को छोड़ कर फरार हो गया और सबसे एहम बात यह है कि सील फाटा की दोस्ती बिल्डिंग के पास हुए इस हाथसे का सबसे बड़ा कारण स्ट्रीट लाइट भी है अगर स्ट्रीट लाइट होती तो सायद कैंटेनर चालक की नजर ब्रेकर पर जरूर पड़ती हम आपको उस जगह की तस्वीर भी दिखा रहे हैं किस तरह से स्ट्रीट लाइट इस जगहें पर बंद पड़ी हुई है इसी वज़ा से यहां की सड़कों पर काफी अंधेरा रहता है जिसकी वज़ा से लूट मार की घटनाएं भी सामने आती है फिलहाल ट्राफिक पुलिस ने ततकाल क्रेन की मदस से इस कैंटेनर को डिवाइडर से नीचे उतार लिया है हलाकि इस घटना में किसी की जान तो नहीं गई मगर इस कैंटेनर ने स्ट्रीट लाइट का एक पोल जरूर तोड़ दिया है तो देश और दुनिया की तमाम ख़बरों को जानने के लिए देखते रहे है प्रहा टाइंज